Hello friends, welcome to my channel creating wealth. तो आज मैं आपके लिए केमिकल सेक्टर से एक शेयर लेके आया हूँ। शेयर ने काफ़ी अच्छा परफॉर्म करके दिखाया है, कुछ ही टाइम में काफ़ी अच्छा शेयर ने 300-400% का प्रॉफिट भी दिया है। तो शेयर के आगे क्या एक्सपेंशन प्लान है और company किस तरीके से अपने आगे पोर्टफोलियो को एड ऑन करती हुई दिखेगी, अपने और काफ़ी प्रोडक्ट्स एड ऑन करती हुई दिख रही है और क्या आगे एक्सपेंशन प्लान लेके चल रही है और उसको देखते हुए शेयर का क्या Target हो सकता है, company के शेयर का क्या Target आगे हो सकता है आने वाले 3 से 4 क्वार्टर में, तो उस पर हम एक डिटेल्ड एनालिसिस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो company का नाम है Oriental Aromatics. तो Oriental Aromatics लिमिटेड company का नाम है। Company जो बनाती है प्रोडक्ट्स फ्रेग्रेंस से रिलेटेड, फ्लेवर से रिलेटेड, aroma chemical से रिलेटेड एंड Camphor से रिलेटेड। तो इनका हम पूरा डिटेल्ड एनालिसिस करेंगे। तो our sense of smell is a basic instinct. In fact a child first recognition of its mother is from her scent. The quintessential wow factor is rooted in fragrance. If only our sense of smell could unleash a new degree of perception. Creativity, a creative evolution from if only and one and only. Sustainability, whether it is processing, protecting our ecology, conserving natural resources, recycling ingredient, or utilizing waste materials to diversify our product portfolio, we believe in being as sustainable as possible. बहुत ही बेहतरीन company है, काफ़ी अच्छे इनके प्रोडक्ट्स हैं। तो प्रोडक्ट्स के बारे में देखते हैं फ्रेंड्स। पहला जो प्रोडक्ट है इनका फ्रेग्रेंस से रिलेटेड। तो फ्रेग्रेंस में ये फाइन फ्रेग्रेंस बना रहे हैं और पर्सनल हाइजीन के लिए भी ये फ्रेग्रेंस बना रहे हैं। होम केयर प्रोडक्ट्स के लिए भी ये फ्रेग्रेंस बना रहे हैं, जिसमें आपके डिश वॉशिंग सोप हैं, फ्लोर क्लीनर हैं और ऐसे प्रोडक्ट्स हैं जिनके लिए ये फ्रेग्रेंस रेडी कर रहे हैं, जिसमें आपके काफ़ी air freshener, laundry detergent, fabric softener, upholstery cleaner, shoe polish, तो उनके लिए भी ये फ्रेग्रेंस बनाते हैं। ब्यूटी एंड कॉस्मेटिक, तो ये तो काफ़ी प्रोडक्ट्स वैसे भी मार्केट में सेल आउट होते हैं। ब्यूटी एंड cosmetics के जो प्रोडक्ट्स जो होते हैं उनके लिए भी ये फ्रेग्रेंस बना रहे हैं। तो ये तो इनका एक फ्रेग्रेंस का जो पोर्टफोलियो है वो है fine fragrance, personal hygiene products and home care fragrance and beauty and cosmetic products fragrance.
देन उसके बाद में इनका नेक्स्ट जो इनका जो मेन प्रोडक्ट है वो है फ्लेवर। तो फ्लेवर में ओरल हाइजीन, ओरल हाइजीन के लिए फ्लेवर प्रोडक्ट ये बना रहे हैं। From icy mint mouth wash to spearmint toothpaste, we all love a burst of freshness in our mouth. Instant food, instant tomato soup, masala noodles, biryani rice, इस तरीके के इनके लिए भी ये फ्लेवर बना रहे हैं। बेवरेजेस का फ्लेवर बना रहे हैं, aromatic cardamom tea, cola flavoured soft drink, citrus flavour juice, health and wellness flavour भी बना रहे हैं, strawberry flavoured calcium pill to orange flavoured cough syrup. Dairy products के लिए भी ये फ्लेवर बना रहे हैं, आइसक्रीम के लिए, स्नैक्स फूड्स के लिए भी ये फ्लेवर बना रहे हैं, masala chips, salt and crackers, blueberry, granola bars. तो फ्लेवर्स का एक तो ये प्रोडक्ट है इनके पास में, फ्रेग्रेंस से रिलेटेड प्रोडक्ट्स हैं, फ्लेवर से रिलेटेड प्रोडक्ट्स हैं। नेक्स्ट जो इनके पास प्रोडक्ट है वो है अरोमा केमिकल। तो एरोमा केमिकल से भी रिलेटेड ये प्रोडक्ट्स बना रहे हैं, एरोमा केमिकल के भी प्रोडक्ट्स ये बना रहे हैं, जिसकी काफ़ी मार्केट में ज़रूरत पड़ती है, डिमांड में रहते हैं। एंड Camphor वाले प्रोडक्ट भी ये बना रहे हैं। तो Camphor के जो प्रोडक्ट हैं वो इनके जो यूज होते हैं प्रेयर एंड स्पिरिचुअलिटी, धूप बत्ती, अगरबत्ती पूजा के लिए काफ़ी यूज होते हैं वो फिर जो प्रोडक्ट है इनके Camphor प्रोडक्ट। मेडिसिन में भी इनके Camphor के प्रोडक्ट यूज हो रहे हैं। Does that soothing balm ease your body ache, a breath of the inhaler helps you breathe more easily. तो इस तरीके के जो आयुर्वेदा में काफ़ी ज़रूरत पड़ती है इनके प्रोडक्ट्स की, और मेडिसिन से रिलेटेड प्रोडक्ट्स भी ये बना रहे हैं, जिसमें इनके जो Camphor जो प्रोडक्ट हैं वो यूज होते हैं, Camphor से related products. And pest detergent, pest deterrent वाले भी Camphor प्रोडक्ट्स ये बना रहे हैं। तो जो भी मॉस्किटो से बचाने के लिए और काफ़ी कुछ चीज़ों से रिलेटेड इनटू फैब्रिक पे भी लगाने के लिए जो होते हैं उनके लिए भी Camphor रिलेटेड प्रोडक्ट्स ये बना रहे हैं। तो थोड़ा और डिटेल थोड़ा एनालिसिस करते हैं इनका कि क्या-क्या प्रोडक्ट हैं और किस किस तरीके से मतलब इन्होंने आगे अपने पोर्टफोलियो को बना रखा है, रॉ मटेरियल क्या है। तो वैल्यू चेन में आप देखिए इनके source of raw material pine tree, petroleum, aloe acid, alpha pinene.
पेट्रोकेमिकल, ये इनके सोर्स ऑफ रॉ मटेरियल हैं, पाइन ट्री, पेट्रोलियम और एलोरिस्टिक एराइड एसिड। रॉ मटेरियल जो है इनके अल्फा पेनाइन एंड पेट्रोकेमिकल, ये रॉ मटेरियल है। Products aroma ingredients, speciality aroma chemical pine oil, terpene based oil chemical others, synthetic camphor, fragrance and flavour products, industrial fragrance compound, flavour compound, customised fragrance compound. Then फिर ये सारे ये जो प्रोडक्ट्स हैं इनके, उनसे ये सारे प्रोडक्ट्स बनाते हैं, जैसे incense sticks, air freshener, cosmetics, prayer rituals, balms, detergents, hair oils, shampoos, soaps and etcetera. इन सब में ये सारे प्रोडक्ट्स की जो कैटेगरी है, इनसे रिलेटेड जो प्रोडक्ट्स जो बनते हैं वो इन सारी एप्लीकेशंस में यूज होते हैं। प्रमोटर बैकग्राउंड तो बहुत ही अच्छा है, अच्छी खासी प्रमोटर बैकग्राउंड है इनके पास में, अच्छे खासा मैनेजमेंट है। जोग्राफिकल प्रेजेंस काफ़ी अच्छी है, एक्सपोर्ट टू कंट्रीज, company काफ़ी कंट्रीज में एक्सपोर्ट भी करते हैं, जैसे Africa, Asia, Europe, North America, South America. Manufacturing plants भी company के पास में बरेली में है, बड़ौदा एंड अंबरनाथ महाराष्ट्र में है। धीरे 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 company ने काफ़ी एक्विजिशन किए हैं और मार्केट में जो है 2019 में एनएसई में ये लिस्टेड हुए हैं 2019 में। मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज इनके पास 3 मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज हैं। आर एन डी सेटअप भी company के पास में है, तो company आर एन डी भी कर सकती है। Future केपेक्स फ्रेंड्स आप देख सकते हैं, जिसके रिलेटेड मैंने ये वीडियो बनाई है। तो the company has planned capital and expenditure 3500 से 4000 करोड़ का, ये मिलियन का, ये आगे 3 से 5 साल के अंदर Future एक्सपेंशन करना चाहते हैं, आगे अपनी company में एक्सपेंशन करना चाहते हैं ये तीन हजार पाँच सौ करोड़ से चार हजार करोड़ तक का। तो इसमें इनका एक ब्राउन फील्ड एक्सपेंशन है बड़ोदरा में, अरोमा केमिकल के प्रोडक्ट्स उसमें ये बनाएंगे, उसमें करीब 100 मिलियन का इन्वेस्टमेंट आएगा, वो दिसंबर 2020 तक कंप्लीट हो जाएगा, वो हो भी चुका है। एंड then एक अरोमा केमिकल प्लांट फिर बड़ौदा में एक लगाने की ये सोच रहे हैं, जो एफ वाई ट्वेंटी ट्वेंटी तक लगेगा, जिसमें 200 से 250 मिलियन का इन्वेस्टमेंट आएगा। एक हाइड्रोजेनेशन प्लांट भी लगाना चाह रहे हैं, वो भी अरोमा केमिकल प्रोडक्ट्स के लिए है, वो 1500 मिलियन का उसमें इन्वेस्टमेंट आएगा, वो भी एफ वाई ट्वेंटी ट्वेंटी के क्वार्टर टू तक लग पाएगा। एंड एक महाड में ये अपना कैपेक्स करना चाह रहे हैं aroma chemical and camphor related products को लेके, उसमें करीब 1500 से 2000 मिलियन का वहाँ भी है क्या ना इन्वेस्टमेंट है जो एफ वाई ट्वेंटी थ्री तक आएगा। तो नेक्स्ट थ्री टू फाइव ईयर्स के पास company के पास में काफ़ी एक्सपेंड एक्सपेंडिचर के प्लान है, काफ़ी एक्सपेंशन प्लान है, जिससे कि आप company को अपने पोर्टफोलियो में रख सकते हैं लॉन्ग टर्म के लिए। और company अच्छा अच्छा परफॉर्म करके दिखा भी रही है कि स्ट्रेंथ आप देख सकते हैं, काफ़ी अच्छी स्ट्रेंथ है company के पास में, strong raw material sourcing capabilities है, तो कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है। One stop solution provider F and F industry, her every industry के लिए जो fragrance related, fragrance and flavour related industry है उन सब के लिए वन स्टॉप सॉल्यूशन है। The company vast product range finds application in area of industries ranging from fragrance and flavors, pharmaceutical, soaps and cosmetics, rubber and tyre, paint and varnishes। इतनी इंडस्ट्रीज में ये अपने प्रोडक्ट्स जो हैं वो सप्लाई कर रहे हैं। First synthetic camphor plant in India backed by technology from DuPont। तो फर्स्ट synthetic camphor plant इन्होंने लगा रखा है। Adopted a sustainable sourcing policy of key elements such as terpene oil and alpha-pinene, which are essential raw material for the products. One of the few manufacturer who can use terpene oil that has been derived from all sources in the world. Sustainable processes ensuring high quality which minimize the quantities required and cut back on wastes. Business overview आप देखिए, business mix है, aroma, chemical and camphor, fragrance and flavor, pine based aroma chemicals manufacturing आप यहाँ देख सकते हैं, gum resin, heavy oil, gum terpene oil, residue, तो इनसे रिलेटेड ये प्रोडक्ट्स अपने धीरे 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 तो ये अपना प्रोडक्ट बनाते हैं इनके थ्रू। aroma chemical industry काफ़ी पुरानी इंडस्ट्री है, काफ़ी टाइम से है क्या ना मतलब ये काम कर रहे हैं, काफ़ी पुरानी company है aroma chemical. Camphor जो है काफ़ी फ़ायदा है इससे इनको, Camphor वाले जो प्रोडक्ट जो बना रहे हैं। Prominent manufacture of camphor in India. Camphor is a waxy, flammable, white और transparent solid with a strong aroma. Strong aroma रहती है, तो aroma रिलेटेड प्रोडक्ट्स ये बनाते हैं, तो Camphor से रिलेटेड प्रोडक्ट्स भी इन्होंने बनाने स्टार्ट किए हैं। फ्लेवर एंड फ्रेगरेंस इंडस्ट्री, तो फ्लेवर एंड फ्रेगरेंस इंडस्ट्री जिस तरीके से ये बता रहे हैं जो ग्रो कर रही है ट्वेंटी टेन से लेके और ट्वेंटी ट्वेंटी तक काफ़ी अच्छी ग्रो करी है। चार्ट आप देख सकते हैं, बेहतरीन तरीके से ग्रो कर रही है। और fragrance compounds, fine fragrance, soap and detergent fragrance, fragrance in for cosmetic and toiletries, fragrance for incense stick, तो इसमें भी company की अच्छी खासी पकड़ है। कंपाउंड, फ्लेवर कंपाउंड, फ्लेवर से रिलेटेड भी काफ़ी अच्छी company की पकड़ है। फ्लेवर एंड फ्रेगरेंस में तो बहुत बेहतरीन पकड़ है company की। स्ट्रेटेजिक ओवरव्यू आप देख सकते हैं, committed to be a global player in the speciality aroma chemical space, increased focus on high value low volume product, to focus on sustainable chemistry and always environmentally compliant, one of its kind automatic multi-purpose plant in India for specialty aroma chemical, foster excellence through innovation, giving utmost importance to R&D, R&D भी company करती है, continue to capitalize on the enhance and backward and forward integration। तो जिस तरीके से company आगे एक्सपेंशन करना चाह रही है उससे काफी कुछ आगे फायदा मिलेगा। Enhance stickiness with existing and new customers by consistently supplying quality products। तो कस्टमर्स काफी इनके खुश रहते हैं इनसे, क्योंकि काफी अच्छे प्रोडक्ट्स ये बनाते रहते हैं और सप्लाई अच्छी खासी देते हैं। तो फ्रेंड्स जो एक्सपेंशन जो इन्होंने दिखाया है आने वाले तीन से पाँच क्वार्टर, तीन से पाँच साल के अंदर, तो उससे काफी कुछ फायदा company को आगे आने वाले टाइम में प्रॉफिट आफ्टर टैक्स में देखने को मिलेगा। शेयर काफी टाइम से बढ़ भी रहा है, बहुत अच्छा खासा बढ़ रहा है। आज भी शेयर पाँच छह परसेंट का बढ़ा हुआ है। शेयर आप देख सकते हैं 2019 से share day by day day by day high new high अपने लगाए जा रहा है। एफडी से ज्यादा शेयर ने रिटर्न कमा के दिया है। 55 सेक्टर का पी है, उसके बिल्कुल जस्ट अभी हाफ है शेयर का पी। 0.37 की डिविडेंड यील्ड शेयर प्रोवाइड करा रहा है। और साथ के साथ थोड़ा टेक्निकल अगर हम देखेंगे तो आपको एवरी इंडिकेटर पे आपको share weekly and monthly every indicator पे आपको बुलिश नजर आएगा। शेयर अच्छा खासा है, बढ़िया शेयर है। पाँच की फेस वैल्यू है, 31 की ईपीएस पे शेयर ट्रेड कर रहा है। बुक वैल्यू 132 की है, 710 का शेयर है इस समय। और शेयर का आप चार्ट देखेंगे तो बहुत ही बुलिश ग्रोथ है शेयर की, बुलिश पैटर्न चार्ट पे बना हुआ है, बेहतरीन बुलिश पैटर्न शेयर का चार्ट पे बना हुआ है, क्योंकि आगे company जिस तरीके से एक्सपेंशन करना चाह रही है और प्रोजेक्ट जिस तरीके से हैं, आप देख सकते हैं कि डिविडेंड कंटिन्यूस देती है company. और साथ के साथ इन्होंने बोनस भी दिया है, 2018 में ही वन रेशो वन का बोनस भी दिया है। स्ट्रॉन्ग मैनेजमेंट है, आप देखें कितने अच्छे तरीके से company को आगे प्रॉफिट जनरेट होता हुआ दिख रहा है। क्वार्टर एंड क्वार्टर ही काफी अच्छा प्रॉफिट जनरेट कर रही है company. 19 की आरओई कन्वर्ट करके दे रही है, तो 19 की आरओई जो company जनरेट कर रही है काफी अच्छी खासी company है, स्ट्रॉन्ग मैनेजमेंट है। तो फ्रेंड्स अभी 700 रुपीज का शेयर जो चल रहा है, आने वाले आपको तीन से चार क्वार्टर में शेयर 1000 के ऊपर भी निकलता हुआ नजर आएगा। तो आप इस शेयर को आप चार से पांच साल के लिए भी अपने पोर्टफोलियो में रख सकते हैं, जिस तरीके से इनके आगे एक्सपेंशन प्लान है उसको लेके। तो फ्रेंड्स आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और आपको ये वीडियो कैसी लगी आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। Thank you.